मुस्लिम धर्मगुरु द्वारा देश के सबसे बड़ी अदालत, सत्ता, इसके अलावा अन्य विषयों को लेकर सवाल उठाया गया है। कहा जा रहा है कि विशेष धर्म को तवज्जो दी जा रही है और कहीं ना कहीं एक धर्म के साथ नाइंसाफी हो रही है। हमारे साथ बातचीत के लिए अखिल भारतीय संत समिति के राष्ट्रीय महामंत्री स्वामी जितेंद्रानंद सरस्वती जी जुड़े हैं, हम उनसे बात करेंगे। महाराज जी, ये जो बयान है, कहा यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं एक धर्म को विशेषता दी जा रही है, प्रमुखता दी जा रही है, जबकि एक धर्म के साथ अन्याय हो रहा है।
स्वाभाविक है, दर्द उन्हें तो होगा ही। जो स्वतंत्रता के बाद सात शिक्षा मंत्री एक लगातार मुसलमान रहे और उन्होंने अकबर महान पढ़ाया, जिन्होंने महाराणा प्रताप और छत्रपति शिवाजी को नहीं पढ़ाया, तो ऐसों को दर्द होगा ही। और इस देश के विभाजन की शर्त क्या थी कि मुसलमान हिंदुओं के साथ रह ही नहीं सकता। और यूपी, बिहार, बंगाल के जिन मुसलमानों ने पाकिस्तान बनाने के लिए वोट किए, वो पाकिस्तान नहीं गए, वो सोचे यहाँ रहेंगे। और कालांतर में उनको कांग्रेस की सरकारों ने स्पेशल प्रोविज़न वर्शिप एक्ट हो, चाहे अल्पसंख्यक आयोग हो, अल्पसंख्यक एक्ट हो, इसके द्वारा उन्हें दामाद की तरह पूजित करके रखा। अब एक ऐसी सरकार आई जो इस देश के बहुसंख्यक समाज के इच्छाओं के, भावनाओं का प्रतिनिधित्व करती है, तो उन्हें दर्द होगा ही। कल तक 2014 के पहले तो दामाद की तरह पूजित होते थे और इन्हीं की चलती थी। और राष्ट्रपति भवन प्रधानमंत्री के निवास में रोजा इफ्तार की पार्टियां होती थी, सरकार के पैसे पैसे से ये गुलछर्रे उड़ाते थे। अब ये नहीं होता है। अब सरकार के पैसे से उज्ज्वला योजना में गैस सिलेंडर मिलता है, हर घर नल योजना में सबको पीने का पानी मिलता है, स्कूलों की व्यवस्था सुधरती है, किसी जाति पंथ मजहब के आधार पर भेदभाव नहीं होता है। तो जिन्हें अपने को वीआईपी कहलवाने की आदत थी, उनका दर्द लाजमी है, उनकी बिलबिलाहट लाजमी है। और खिसियानी बिल्ला खंभा नोच नोचेगा तो और क्या करेगा।
यानी सीधे तौर पर महाराज जी, हमारा देश हमेशा से ही संविधान से चलता है, कानून एक बराबर है सबके लिए, और अभी भी वही स्थिति है, लेकिन ऐसे धर्मगुरु कहकर अपनी क्या मंशा जाहिर करना चाहते हैं?
स्वाभाविक है, वो संसद पर, न्यायपालिका पर दबाव बनाना चाहते हैं। जब वो जजों को कह रहे हैं कि हिंदू के हित में फैसला दिया जा रहा है, हम भी तो कह सकते हैं शाहबानों के प्रकरण में कांग्रेस ने जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को पलटवाया, एक एक करके इस देश में अल्पसंख्यक की परिभाषा तक नहीं तय की गई। अल्पसंख्यक कहते किसे हैं? संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर के अनुसार जो तय होना था वो भी नहीं हुआ। और ये किसी की, ये हिंदुओं के देवी देवताओं को गालियां दें चलेगा, ये माँ सरस्वती का नग्न चित्र मकबूल फिदा हुसैन बनाए तो चलेगा, लेकिन इनके अल्लाह ताला को, इनके नबियों को कोई कुछ न कहे, अन्यथा ये बवाल हो जाएगा। तो आलोचना के युग में जहाँ सोशल मीडिया का ओपन युग है, अगर किसी ने कुछ कह दिया तो नबी की शान में गुस्ताखी हो गई। ये भले यहाँ पे शिवलिंग को फब्बारा बताएं और हिंदू कुछ न बोले तो ये चलेगा, लेकिन नबी के शान में गुस्ताखी नहीं होनी चाहिए। तो ये दोहरा रवैया नहीं चलेगा। जब चलेगा तो दोनों चलेगा। तुम शिवलिंग को फब्बारा भी नहीं बता सकते और हम नबी के बारे में कोई टिप्पणी भी नहीं करेंगे। जब तुम शिवलिंग पर टिप्पणी करोगे, भगवान रामकृष्ण पर टिप्पणी करोगे, तो तुम भी सुनने के लिए तैयार रहो इस मानसिकता में, क्योंकि आरोप लगाओगे तो प्रत्यारोप होगा। इसलिए ये देश संविधान से चलेगा, सरिया से नहीं चलेगा। अगर तुम सुप्रीम कोर्ट, इस देश के प्रधानमंत्री सबको धमकी दोगे, दस साल तक देश का उपराष्ट्रपति रहते हुए हामिद अंसारी चित्र के सामने दीप नहीं जलाएगा क्योंकि इस्लाम के विरुद्ध है, लेकिन इंदिरा गांधी के फोटो के आगे दिया जलाया जाएगा। तो इंदिरा गांधी और भारत माता में अंतर है कि वो अपनी माता के सामने दिया जलाएगा, तब इस्लाम कहाँ घुसड़ जाता है। इसलिए ये फालतू के कुतर्क और गिदड़ भभकी और धमकी मत दे। हम इतना ही कहेंगे, देश जब भी चलेगा तो संविधान से चलेगा। इसलिए मौलाना साहब धमकी मत दीजिए। और इन धमकियों को मैं दिया बुझने से पहले का भड़बड़ाहट, फड़फड़ाहट ही मानता हूँ।
तो ये थी हमारे साथ अखिल भारतीय संत समिति के राष्ट्रीय महामंत्री स्वामी जितेन्द्रानंद सरस्वती जी, जिनका साफ कहना है कि भारत में लोकतांत्रिक आधार मजबूत है और हमेशा से ही यह देश संविधान से चलता रहा है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।